21 जुन को विश्व योग दिवस है और इसको लेकर पूरे देश में इस वार योग को आउनलाइन मनाने का फैसला किया गया है इस संबन्ध में पर्धान मंत्री नरेंद मोदी ने एक वीडियो जारी कर देश वासियों से अपील की है कि वे अपने घर में आसपास में रह कर ही योग दिवस मनाएं और पहले से भी जादा उत्साह दिखाएं नमश्कार अंतर राष्ट्री योग दिवस की आप सभी को बहुत बहुत शुब काम रहें कोरोना संकट के बीच इस बार का योग दिवस पहले जैसा नहीं है लेकिन बड़े से बड़े संकट के बीच नया रास्ता बनाना यही तो मनुष्य का स्वभाव है रुकने ठकने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता और इसलिए इस बार का योग दिवस भी उतने ही उत्सा से मनना चाहिए उतनी ही उर्जा से मनना चाहिए हां आप जरूरी दिशान दिर्देश का पालन करते विए योग दिवस बनाएं इसलिए इस वर्ष अंतर राष्टिय योग दिवस की थीम योगा एड होम एंड योगा विद फैमिली यह बहुत जान बुचकर के विशेत ताय किया गया है घर पर योग परिवार के साथ मिलकर के योग आज की परिस्तिति में आपको निरोग रहना बहुत आवशक है और उसमें योग प्राणायम जरूर मदद करेगा अपनी इम्मिनेटी के लिए योग करिए अपनी एनरजी बढ़ाने के लिए योग करिए अपने आत्म विश्वास के लिए योग करिए, अपने आत्म बल के लिए योग करिए, अपना उत्सा बढ़ाने के लिए योग करिए और अपने मन की शांती के लिए भी योग करिए साथियों, बीते पाँच वर्षों में पूरा विश्व योग से जुड़ा है, योग ने पूरे विश्व को जुड़ा है अब इस अंतरराष्टिय योग दिवस को हमें अपने परिवार के स्वास्त के लिए पूरी तरह समर्पित करना है हम खुद योग करें और दूसरों को भी प्रेरित करें ताकि हमारा परिवार और हमारा समाच स्वास्तर है हम सभी यह जानते हैं कि अभी तक दुनिया में कहीं पर भी कोविड नाइंटीन कोरोना वाइरस की वैक्शिन नहीं बन सकी है इसलिए इस समय स्ट्रॉंग इम्मिनिटी की हमारे लिए हमारे परिवार के लिए बहुत बड़ा सुरक्षा कवच है यही हमारा बोड़ी गाड़ा है इस सुरक्षा कवच को बनाने में योग हमारा बहुत विश्वस्निय साथी है मैंने अहाल के दिनों में लोगों को योग से जुड़े अपने वीडियो पोस्ट करते देखा है कई लोग 21 जुन को कैसे घर में योग दिवस मनाएंगे इसे लेकर भी बहुत कुछ लिख रहे हैं वीडियो भी पोस्ट कर रहे हैं इस वैश्विक महामारी के बीच यह बहुत सकारात्मक संकेत है मुश्किलों में मुश्कराना संकट के समय में संयम ये भी तो हम योग सही सिखते हैं आप योग करें खुब योग करें स्वस्त रहें शांत रहें प्रसन रहें एक बार फिर आपको योग दिवस की बहुत बहुत बढ़ाई बहुत शुप कामनाएं धन्यवाद